हेलो फ्रेंस प्रेजेंट टाइम के हमारी वित मंत्री है निर्मला सीता रमण जी जो संसत भवन में एक फरवरी को बजट पेस किया है और इस बजट से जितने भी इंपॉर्टेंट कुशिन बनेंगे वो उनसे रिलेटर फेक्ट के बारे में आज हम इस वीडियो में डिसकस क करेंगे तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं पहला कुश्चिन क्या है केंदरी वित मंत्री निर्मला सीता रमण ने बजट दो हजर बाइस तेस पेस करते हुए कहा कि किसी भी तरह के वर्ट्चूल डिजिटियल आसेट्स के हस्तान तरण से होने वाली आए पर कितने प्रस राइट होगा ठीक न तो वर्ट्चूल डिजिटल असेट्स के हस्तान सर में होने वाली आए पर तीस परसेंट का टेक्स लगेगा ठीक न अब इसते इंपॉर्टेंट फेक्ट क्या बनेगा कि निर्मला सीता नमर ने जो किंदरी वित मंत्री है वर्ट्चूल डिजिटल कर इंडिया अपना डिजिटल करंसी लॉंच करेगा ठीक न नेक्स्ट कुश्चिन के है दूसरा कुश्चिन है के इंदरी वित मंत्री निर्मला सीता नमर जी ने बजट दो हजार बाइस तेस पेस करते हुए बताया कि वित वर्च दो हजार तेस में कितने किलोमीटर का हाइवे तैयार किया जाएगा वर्च दो हजार तेस में ठीक ना इससे इंपोर्टन फेक्ट क्या बनेगा इकेंदरी वित्र मंत्री निर्मला सीता नमर जी ने बजट दो हजार बाइस तेस पैस्क पेस करते हुए बताया कि वित वर्च दो हजार तेस में 25,000 किलोमेटर का ह केंदरी बजट अमरत काल के अगले 25 वर्चों का ब्लूपरिंट है ठीक ना नेक्स क्या है तीसरा क्यूषण है केंदरी वित्र मंत्री निर्मला सीता नमर को किस साल सबसे लंबा बजट भासड दिया था साल 2020 में साल 2021 में साल 2022 में साल 2019 में तो इस क्यूशन का राइट आंसर option एराइट होगा साल 2020 में जो है निर्मनला सीतर नामन जी ने सबसे लंबा बजट भांसर दिया था ठीक है अब इससे important क्या effect बन सकते हैं कि जो एक फरवरी 2022 को सबसे छोटा बजट भांसर लगबग 90 मिनट का दिया है ठीक है ना सीतर नामन की नाम पर सबसे लंबा जो बजट भांसर देने का record है वो एक फरवरी 2020 को केंदरी बजट पेस करते विए 2 घंटे 40 मिनट तक भोली थी सबसे लंबा भांसर ना कब दिया था एक फरवरी 2020 को 2 घंटे 40 मिनट तक भोली थी और फिर 2019 में दो घंटे 17 मिनट का मासर दिया है और जो 2022 का है यह सबसे छोटा बजट भासरा है लगबाग 90 मिनट का है ठीक है ना नेक्स कुश्चन क्या है चौता कुश्चन है वित मंत्री निर्मला सीता नमण के अनुसार अगले तीन साल के कितने वंदे भारत ट्रेनों का निर्माणवा विकास किया जाएगा 500, 600, 200 या 400 तो इस कुश्चन का राइट अन्सर 400 होगा ठीक है ना अगले तीन साल में 400 भारत ट्रेनों का निर्माणवा विकास किया जाएगा ठीक है ना इससे इंपॉर्टन के अफ्रेक्ट बन सकेगे कि वित मंत्री निर्मला सीता नमण ने लोग कि ट्रेनों को यात्रियों के लिए सफर के दौरन बहतर अनुभाव के अनुरूप तैयार किया जाएगा ठीक ना नेक्ट कुश्चन क्या है पांचमा कुश्चन है वित मंत्री निर्मला सीता नमण ने पीम ई विद्या वन क्लास वन टीवी चैनल कारक्रम को बारा से कितने टीवी चैनलों तक बढ़ाया जाएगा ठीक ना तो इससे इंपॉर्टन फेक्ट क्या बनेगी कि निर्मला सीता नमण ने बताया कि पीम ई विद्या वन क्लास वन टीवी चैनल कारक्रम को बारा से दो सो टीवी चैनलों तक बढ़ाया जाएगा सभी राज्यों में कक्छा एक से बारा तक के छेतरी भासाओं को सप्लेमेंटरी सिक्षा प्रदान करने की सक्चम बनेगा इसके साथ ही एक डिजिटल यूनिवर्सिटी बनाए जाने की घुष्णा किया जाएगा नेक्स्ट क्या है चटमा क्योश्चन है वित्मंत्र निर्मिला सीता नमण की अनुसा जाएंगे इसके अलावा मैट्रो सिस्टम का निर्मान के लिए नवीन तरीकों को कारेवरेंट किया जाएगा वित्मंत्र ने कहा कि अरबन ट्रांस्पोर्ट को रेल्वे के साथ जोड़ा जाएगा इससे पहले पोस्टल और रेल्वे का नेट वर्क बहतर होगा ठीक ना नेक्स्कुश्चिन के है, साथ मा कुश्चिन है, वित मंत्री ने एक फरवरी को घोशना की कि ग्रामीड और सहरी चेत्रों में कितने घरों को लावारतियों के रूप में पहचाना जाएगा 20,000, 30,000, 40,000 या 60,000 तो इसकुश्चिन का राइट अंसर आपसन दी होगा साथ हजार ठीक है ना एक फरवरी को घोशना करकी और ग्रामीड और सहरी छेत्रों में साथ हजार घ्रों को लाभारतियों के रूप में पहचाना जाएगा ठीक है ना तो पहचाने जाएगा प्रधान मंतरी आवास योजना यानि पी-म-ए-वाई प्रधान मंतरी आवास योजना भारत सरकार दोरा गरीबी की फायती आवास प्रधान करने के उद्देश्च शुरू की गई थी सितनामन ने मार्ट से 2030 तक आपाथ कालिन क्रेडिट लैंड गरंटी योजना यानि ठीक न के विस्तार की भी घोशना की है नेक्स्ट क्या है आठमा कुश्चिन है आर्तिक साडवेक्षण 31 जनवरी 2022 को जारी किया गया है जिसमें इस साल की जीडिपी व्रधिदर का नुमान कितने प्रसेंट रखा है तो 7.2% 9.2% 9.99% या 5.2% तो इस कुश् साल के जीडिपी व्रधिदर का अनुमान प्रसेंट रखाया गया 9.2% ठीक ना रखा गया आर्थिक सामिक्षण वित्वर्स 2021 में अर्थ ववस्ता के विविन्य चेत्रों की इस्तिती के साथ ही व्रधि में तेजी लाने के लिए किये जाने वाले सुधारों का ब्योरा दिय अर्थिक सामिक्षण भारती अर्थ ववस्ता की स्तिती को मजबूत बनाने के लिए अपूर्तिक पक्ष के मुद्दों पर केंद्र है तो आसा करता हूं कि आज की यह वीडियो आपको जरूर पसंद आएंगी केंद्री बजट से जितने भी 2022 और 23 में जो यह बजट पेस कि अगर हैं अगर आपके यह वीडियो अच्ची लगी थो प्लीज वीडियो को लाइक करें । अपने उन दोस्तों को सेर करें जो इस म काझा के मत मिलेगी अगर से टो प्राप्ट पिर अगर था ले च सब्सक्राइब कर लए जिए आधा झाल झाल